दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और rohitsharma को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, T20 विश्व कप में भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैच में सुपर ओवर मुकाबले में सारी हदें पार हो गईं, जहां दोनों टीमों के बीच ऐसा मुकाबला हुआ जिसके किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। तो आखिर कैसे सूर्यकुमार यादव और हार्दिक पांड्या की खतरनाक बल्लेबाजी से मुकाबला हुआ बराबरी पर समाप्त। फिर ऐसा क्या कुछ हुआ सुपर ओवर में जिसने तो Cricket इतिहास को पलट कर रख दिया। तो आखिर जब जीत के लिए भारत को चाहिए थे 22 रन, नामुमकिन थी इंडिया की जीत, तब ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने किया ऐसा चमत्कार। उनकी धाकड़ बल्लेबाजी से लेकर इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट तो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, भारतीय टीम इस बार T20 world cup की ट्रॉफी जीत पाएगी या नहीं, कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, T20 world cup का आगाज हो चुका है, जिस मैच को करोड़ों Cricket प्रेमियों का बेसब्री से इंतजार था। आखिरकार वो मुकाबला शुरू हो गया। भारत और पाकिस्तान की टीम आमने सामने न्यूयॉर्क के मैदान पर हुई। इस मुकाबले में भारतीय टीम के कप्तान rohitsharma ने टॉस जीतकर पहले पाकिस्तान को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। पाकिस्तान की टीम ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपने 2 विकेट खोकर टीम इंडिया के सामने 20 ओवर में 205 रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। टीम की तरफ से Mohammad Rizwan ने सबसे अधिक रन 75 रनों की पारी खेली। वहीं भारत की तरफ से अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह ने एक एक विकेट अपने नाम किया। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत बेहद शानदार हुई और विराट ने मिलकर पाकिस्तान के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा दी। 6 ओवर में ही टीम के स्कोर को 55 रनों तक पहुंचा दिया, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से Haris Rauf ने मैच को पलट दिया। पहले रोहित को अपना शिकार बनाया और फिर अगले ओवर में कोहली को पवेलियन का रास्ता दिखाकर इंडिया की कमर तोड़ दी। लेकिन उसके बाद सूर्य कुमार यादव के साथ साथ हार्दिक पांड्या ने टीम की पारी को संभाला। इन दोनों बल्लेबाजों ने मैदान पर तांडव मचाया और टीम को जीत की दहलीज तक पहुंचा दिया, लेकिन हार्दिक पांड्या भी अपना विकेट गंवा बैठे। उसके बाद सूर्य कुमार यादव और ऋषभ पंत ने मैच को पलट दिया। जहां यह मुकाबला पाकिस्तान जीत रही थी, उस मुकाबले को इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर बराबरी पर समाप्त कर दिया। यह देखकर भारतीय खेमा खुशी से झूम उठा, लेकिन रोमांच और बढ़ चुका था, लेकिन अभी तक विजेता नहीं मिल पाया था। 240 गेंद खेलने के बाद भी हमें चैंपियन की तलाश थी, जिसके बाद दोनों एम्पायर और कप्तानों ने मिलकर डिसीजन लिया कि एक एक ओवर का सुपर ओवर मुकाबला खेला जाएगा। इसके बाद दोनों टीमें तैयार हुई और फिर एक बार पाकिस्तान को सुपर ओवर में भी बल्लेबाजी करने का मौका मिल गया। पाकिस्तान की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर Mohammad Rizwan के Fakhar Zaman आए। ये दोनों बल्लेबाज अलग अंदाज में नजर आ रहे थे। वहीं भारत की तरफ से सुपर ओवर में गेंदबाजी करने आए जसप्रीत बुमराह स्ट्राइक पर मौजूद थे। Mohammad Rizwan बुमराह ने आते ही अपनी गेंद से आग उगलनी शुरू कर दी। पहली गेंद तो Mohammad Rizwan को बिल्कुल भी समझ नहीं आई, लेकिन बुमराह की दूसरी गेंद पर Mohammad Rizwan ने अपना विकेट बचाते हुए अजीबोगरीब शॉट खेलकर छक्का जड़ दिया। वहीं जसप्रीत बुमराह की आग उगलती हुई तीसरी गेंद पर Mohammad Rizwan के चारों खाने चित हो गए और केवल 6 रन बनाकर पवेलियन की शोभा बढ़ाने चले गए।
सुपर ओवर में पाकिस्तान का शर्मनाक प्रदर्शन देखने को मिल रहा था, लेकिन अब मैदान पर Babar Azam आ चुके थे और आते ही इन्होंने बुमराह की चौथी गेंद को तारामंडल का दर्शन कराते हुए स्टेडियम के चौथे स्टैंड में भेज दिया और पाकिस्तान ने 12 रन बना लिए। अभी भी 2 गेंद बची हुई थी। बुमराह की पांचवी गेंद पर Babar Azam ने शानदार शॉट खेलकर एक और छक्का जड़ दिया। पाकिस्तान का स्कोर 18 रनों तक पहुंच गया। वहीं बुमराह की अंतिम गेंद पर Babar Azam ने अपना प्रचंड रूप दिखाते हुए शानदार चौका जड़ दिया और सुपर ओवर में भारत के सामने 22 रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। सुपर ओवर में भारत की तरफ से इस लक्ष्य का पीछा करने उतरे दो खूंखार बल्लेबाज ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या। भारतीय फैंस की निगाहें इन दोनों खिलाड़ियों पर टिकी हुई थी। हर एक दर्शक फिंगर क्रॉस करके बैठा हुआ था। वहीं पाकिस्तान की तरफ से सुपर ओवर में गेंदबाजी करने आए Shaheen Afridi स्ट्राइक पर मौजूद थे। हार्दिक पांड्या Shaheen Afridi की पहली गेंद हार्दिक पांड्या को बिल्कुल भी समझ नहीं आई और उन्होंने केवल एक रन ले पाए। वहीं Shaheen Afridi ने दूसरी गेंद खतरनाक यॉर्कर फेंकी। ऋषभ पंत ने अपना विकेट बचाया और फिर सिंगल ले लिया। एक बार फिर हार्दिक पांड्या स्ट्राइक पर जा चुके थे और इंडिया को जीत के लिए 4 गेंद में 21 रनों की जरूरत थी। हार्दिक पांड्या बौखलाए हुए नजर आ रहे थे। Shaheen Afridi की तीसरी गेंद पर हार्दिक पांड्या ने करारा प्रहार करते हुए गेंद को छक्के में तब्दील कर दिया और अब टीम इंडिया को जीत के लिए 3 गेंद पर 15 रनों की और जरूरत थी। हर कोई हार्दिक पांड्या से उम्मीद लगाकर बैठा हुआ था। सभी दर्शक जीत की दुआ मांग रहे थे। Shaheen Afridi ने चौथी गेंद यॉर्कर फेंकने की कोशिश की, लेकिन चतुर हार्दिक पांड्या ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए उस गेंद को छक्के में तब्दील कर दिया और अब टीम इंडिया को जीत के लिए 2 गेंद पर 9 रनों की जरूरत थी। लेकिन हार्दिक पांड्या अलग अंदाज में नजर आ रहे थे। जैसे ही Shaheen Afridi पांचवी गेंद के लिए दौड़ना शुरू किए, उस गेंद को हार्दिक पांड्या ने पढ़ लिया। उसके बाद तो अपना सिग्नेचर शॉट खेलते हुए उस गेंद को तारामंडल का दर्शन कराते हुए स्टेडियम के चौथे स्टैंड में भेज दिया और अब टीम इंडिया को जीत के लिए एक गेंद पर केवल 3 रनों की जरूरत थी। हर कोई इंडिया की जीत का जश्न मना रहा था, लेकिन हार्दिक पांड्या अभी भी प्रचंड रूप में नजर आ रहे थे। Shaheen Afridi की अंतिम गेंद पर हार्दिक पांड्या ने अंपायर के ऊपर से खतरनाक छक्का जड़कर टीम इंडिया को सुपर ओवर में कभी न भूलने वाली जीत दिला दी और इसी के साथ पूरा हिंदुस्तान खुशी से झूम उठा और भारत ने पाकिस्तान को करारी हार का स्वाद चखाकर उनकी बोलती बंद कर दी। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, rohitsharma इस बार भारतीय टीम को T20 world cup दिला पाएंगे या नहीं? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।
दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और rohitsharma को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, वर्ल्ड कप के पहले अपने पहले मुकाबले में अमेरिका से मिली पाकिस्तान को करारी हार के बाद बौखला गए रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर गेंदबाज शोएब अख्तर। पूरा गुस्सा टीम इंडिया पर उतारते हुए ऐसी बेइज्जती भारतीय टीम की कर दी जिसे सुनकर तो पूरा हिंदुस्तान सदमे में आ गया। तो फिर शोएब अख्तर को जवाब देने के लिए खुद विराट कोहली सामने आए और पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए उन्हें कहीं मुंह दिखाने लायक भी नहीं छोड़ा। तो आखिर ऐसा क्या कह दिया था शोएब ने जिसका मुंह तोड़ जवाब देते हुए किंग कोहली ने अपने तीखे शब्दों से उनकी करी बोलती बंद। इन दोनों के बीच हुई तगड़ी जुबानी जंग तो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित और विराट में कौन से सबसे खतरनाक खिलाड़ी हैं? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।
दोस्तों, T20 world cup का आगाज हो चुका है, आए दिन रोमांच देखने को मिल रहा है। वहीं टीम इंडिया ने भी अपने वर्ल्ड कप के पहले मैच में आयरलैंड को हराकर जीत के साथ आगाज किया, लेकिन वहीं पाकिस्तान टीम को अपने पहले मुकाबले में ही अमेरिका से सुपर ओवर में हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद तो पूरे पाकिस्तान में मातम फैल गया, सभी खिलाड़ी बीच मैदान में ही फूट फूट कर रोने लगे। अमेरिका की युवा टीम ने चमत्कारी पलटवार करते हुए पाकिस्तान को करारी हार का स्वाद चखाया और उनके घमंड को चकनाचूर कर दिया। अमेरिका जैसी टीम से पाकिस्तान को मिली करारी हार के बाद पूरा Cricket जगत हैरान है। वहीं Babar Azam को भी कुछ समझ नहीं आया। यहां तक कि पाकिस्तान के बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ियों के भी होश उड़ चुके हैं। हर कोई अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। अब पाकिस्तान का अगला मुकाबला 9 जून को न्यूयॉर्क के मैदान पर भारत के खिलाफ खेलना है। इस मुकाबले के लिए पूरा Cricket जगत बेसब्री से इंतजार कर रहा है। इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला हाई वोल्टेज का देखने को मिलता है। ये दोनों टीमें केवल आईसीसी के बड़े बड़े टूर्नामेंट में आमने सामने होती हैं, इसलिए इस मुकाबले का महत्व हर किसी को पता है। ये मुकाबला T20 world cup के फाइनल मैच से कम नहीं है। दोनों टीमों में एक से एक खूंखार खिलाड़ी भरे हुए हैं। जहां पाकिस्तान दावा करती है क्योंकि गेंदबाजी लाइनअप बेहद मजबूत है, उनके पास एक से एक खूंखार गेंदबाज हैं, तो वहीं भारत के पास बल्लेबाजी क्रम में कोई जवाब नहीं है, जो अच्छे अच्छे गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख देते हैं। लेकिन अमेरिका ने उनके गेंदबाजों पर ताबड़तोड़ अंदाज में पलटवार करते हुए पाकिस्तान को धूल चटा दी और उनके घमंड को चूर चूर कर दिया। अपनी टीम की हार देखकर पाकिस्तान के पूर्व सबसे तेज गेंदबाज शोएब अख्तर भी पूरी तरह से बौखला गए और अपना गुस्सा उन्होंने भारतीय टीम पर उतारना शुरू कर दिया। 9 जून को होने वाले मैच से पहले टीम इंडिया को खुली चुनौती तक दे दी और कुछ ऐसी बातें कह दी जिसे सुनकर पूरा हिंदुस्तान बौखला गया। लेकिन वहीं उन पर पलटवार करते हुए विराट कोहली सामने आए और अपने तीखे शब्दों से ऐसे ऐसे जहर उगले कि पूरे पाकिस्तान की टीम में बवाल मच गया।